हेलो एवरीवन, आज हम क्लास टेंथ की Exercise 8.1 का क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करेंगे। बाकी फाइव क्वेश्चंस का लिंक दिया गया है। हमारा सवाल है, यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हो, जहां कोस ए और कोस बी दोनों बराबर हो, दिखाना है कि एंगल ए और एंगल बी भी बराबर है। इसके लिए हम ये जो दो त्रिभुज बनाए हैं इन दोनों को समरूप प्रूफ करेंगे, जिससे एंगल ए और ए बराबर हो जाएगा बी के। ये दोनों कोण न्यून कोण दिए गए हैं और कोस ए बराबर है कोस बी के। अब हम कोस ए और कोस बी का मान निकालेंगे। लाल बटे का इस फॉर्मूले में कोस थीटा का मान निकालते हैं तो आधार अपॉन कर्ण, तो कोस ए बराबर आधार अपॉन कर्ण, इसी प्रकार कोस बी बराबर आधार अपॉन कर्ण। आधार का मान कोस ए के लिए ये है और कर्ण ये है। कोस बी के लिए आधार ये है और कर्ण ये है। थीटा के सामने वाली भुजा हमेशा लंब होती है, ये लंब है। यही किया गया है। कोस ए का मान आधार अपॉन कर्ण से A P upon A C, इसी प्रकार कोस बी बराबर Q B upon R B. हमें सवाल में दिया गया है कि ये दोनों बराबर हैं, तो यहाँ हम दोनों को बराबर रख देंगे और हम मान लेंगे कि ये एम के बराबर है। पाइथागोरस प्रमेय से अब हम लंब का मान निकालेंगे। तो पहले त्रिभुज में लंब क्या है, पीसी, और पाइथागोरस प्रमेय होती है कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर। तो लंब निकालने के लिए कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर, और लंब की स्क्वायर हटा देंगे तो यहाँ अंडर रूट। इसी प्रकार इस त्रिभुज में लंब का मान यानी P Q sorry R Q का मान निकालेंगे। यही किया गया है। पी सी का मान निकाला गया है तो कर्ण स्क्वायर माइनस आधार स्क्वायर और यहाँ जो स्क्वायर थी वो हटाने पर अंडर रूट। इसी प्रकार आर क्यू यानी बराबर under root R B square minus Q B square.
हमने दोनों जो लंब है उनके मान निकाल लिए। अब दोनों का भाग देंगे, यानी P C upon R Q निकालेंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि ये, ये और ये तीनों बराबर आ जाएं, जिससे ये जो त्रिभुज हैं दोनों समरूप त्रिभुज कहलाएंगे और एंगल ए और एंगल बी बराबर हो जाएंगे। इससे P C upon Q R करने पर यहाँ इन दोनों से ए सी बराबर एम आर बी और ए पी बराबर M Q B. A P और ए सी के मान एम से निकाल लिए, ये दोनों मान यहाँ रखेंगे। अब एम स्क्वायर दोनों जगह है तो बाहर निकालने पर ऊपर अंडर रूट है तो यहाँ सिर्फ एम बचेगा, यहाँ बचे हैं R B square upon Q B square, नीचे भी यही है तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, बराबर क्या बचा है एम, यानी हमारे पास क्या बचा है P C upon R Q बराबर एम, और हमने इन दोनों के बराबर भी एम मान के रखा है, यानी ये तीनों बराबर हो जाएंगे अनुपात। इसलिए त्रिभुज ए पी सी समरूप होगा त्रिभुज बी ओ आर के। तो जब समरूप हैं तो एंगल ए और एंगल बी भी बराबर होंगे। यही हमें प्रूफ करना था। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। कमेंट करें आपको कौन से क्वेश्चन का सॉल्यूशन चाहिए। Thank you.